ये बड़े-बड़े मकान, लक्षणी गाडियां, प्राइवेट जेट, पीछे नोकर चाकर, इसको बोलते है मिलेनियर ना, पोलिटिकल, फिनांशल, सोशल पावर, इसको बोलते है मिलेनियर ना, आपको क्या चाहिए, इंतलेक्शिल, मेंटल, स्पिर्चिछल पावर एक बा आपको महान होने की जरुवत नहीं शुरुआत करने के लिए शुरुआत करने के लिए शुरुआत करनी पड़ेगी महान बनने के लिए नमशकार मैं विवेक बिंद्रा फाउंडर और सी यो बड़ा बिजिट डॉट कॉम आज कल चल रहा हूं फॉर्म में सारे आपने हर USA, Warren Buffet या फिर textile industry कहीं वीडियो बना हूँ आज देने वाला हूँ वो बिलिनेर्स की solid habits जिससे वो बिलिनेर बनते हैं ये है एकदम टूल पकड़ लिना इस वीडियो को सारी habits पकड़ लो पहली habit they don't wait they act act का मतलब क्या है action changes things ACT action changes things जल्दी act करना पड़ेगा फटा फटा फट छोटे छोटा act करना पड़ेगा focus thinking focus mindset focus goals focus conversation हर एक से बात नहीं करते सारी बात नहीं करते फालतू बात नहीं करते धीरू भाई अम्बानी छोटा शुरुआत किया एक स्कूल के master के बेटे भजिया बेचने से काम चलू किया करसन भाई पटेल जो आज निर्मा के मालिक है वो के लिए आयाइटी की फील्स जमा करने के लिए अपनी बीवी के गहने बेच करके कमपनी चालू करी और आज आयाइटी उनके उपर case study लिखता है सुनील भारती मित्तल एटल के मालिक बिजनस की शुरुआत ऐसे नहीं कर दी थी भाई साब ट्रकों के अंदर जाएंका कंसा बोलते हैं जपान के अंदर माथ सुशिता कुनोस के 23 साल के थे अपरेंटिंस थे मतला समझो एक बिल्कु जूनियर मजदूर टाइप हां और ये इन्हों ने सोचा इनके पास कोई फॉर्मल एजूकेशन नहीं थी लेकिन एक इंप्रूवड वर्जिन ऑफ लाइट नया बना के लेके आ रहा है है हीरो बन रहा है तो जपान में तो जपान में लोग चुप रहते हैं वहाँ पे तो एकदम ऐसा घर्दन जुका लेते हैं यह गया इसने अपनी बेस्मेंट में बल्ब के नए वर्जिन बनाने शुरू कर दिया है साइकल पे ठेले पे गली गल किया आता था कौन बना मातसुचिता कुन उसके आगे चलके नाशनल पैनस्वानिक पैनस्वानिक दुनिया के दस सबसे बड़े ब्रैंड करनल सैंडर्स एक्ट एक्ट बोलुरा हूं ऐक्षन औरियंटेड चोटी शुरुआत कर दो करनल सैंडर आप 65 साल की उमर में के एफ यह बिलेनियर की हैबिट यह कोई गुड़ लग का वेट नहीं करते हैं पन्ना पहनूं के मोती पहनूं यह इन्हेरेंटली सेडूशन औरियंटेड होते हैं ड्रीम बड़ा सपना लेकिन क्या स्टार्ट स्मॉल मोस्ट फॉल स्टार्ट शुरू कर दे बस चोटे जोटे इन सब में कॉमन मिलती है वह लेजर चाप फोकस लेजर में बड़ी ताकत है भाईया लेजर कैंसर में छेद कर सकता है लेजर इतना फोकस्ड होता है इलॉन मस्क इसके बच्पन की कहानी बताता हूं वह बच्पन में ना उसके माबाप ने देखा है रही सुनने ही पाता है ये कुछ सोचता रहता है, सुन नहीं पाता है उसको डॉक्टर के पास लेगा, डॉक्टर ने का उपरेशन करना पड़ेगा इलॉन मस्क का बच्पन में उपरेशन हुआ कान का कान का उपरेशन हुआ फिर भी देखा, सुन नहीं पाता सोचता रहता है, सुनने ही पाता, सुनने ही पाता, बANT मैं समझ में आया, इसका कान ठीक था भीया, लेकिन जब यो कोछ सोच रहा होता है, ऐसे समझ में नहीं आयगा, उसको सुनाएं नहीं नहीं पड़ेगा, और पूरी बरात निकल गई वहाँ से किसी ने आकर पूछा बाद में भाई साब या कोई बरात निकली उनको पता ही नहीं चला बरात कौन सी बरात वो अपना पड़ रहे थे उसको बोलते हैं लेजर शाप फोकस कान बंदो जाते हैं आखें बंदो जाती है कुछ नहीं आए और सनाई परता सारी इंदरियां पूरी फोकस में चली जाती है Elon Musk केते थे के मैं कोई ब्रेक नहीं लूँगा बीच में कहते थे नहीं कहते हैं Parkinson Law Parkinson Law क्या होता है यह deadline driven project को काम करने का तरीका है यह laws के बारे में कभी मैं आपको पूरा वीडियो बनाके देंगा work expands so as to fill in the time available for its completion मतलब क्या है अगर कोई काम करने के लिए आपके पास में एक महिना है तो वो काम एक महिने में complete होगा 15 दिन है तो काम उतना ही expand होगा कि 15 दिन में खतंग हो जाता है और वही काम साथ दिन में भी किया जाता है यानि कि समय उतना expand हो जाएगा जितना आप उसको बता दोगे expand होने के लिए पारकिंसन लॉव मतलब deadline दे रेगा तो एक महिने काम एक हफते में भी किया जा सकता है यह तो Elon Musk कितना भेंकर focus यह first principle में सोचते हैं जड़ में जाकर के हर चीज़ को जड़ में जाकर के जूम इन भी करते हैं जूम आउट भी करते हैं डीटेल में भी जाते हैं बड़ा भी देखते हैं और यह हो गया इनका focus अब आता है time blocking यह तीसरी habit हर चीज़ को time block कर दो if you don't control your schedule your schedule will control you बिलियोनेर्स की habits बता रहा हूं गेम-चेंजर है आज कुछ नोट्स बना लें ना तुम अपनी जिंदिगी में क्या उतारने वाला है nonsense आदमी कितना time waste नहीं करना बता रहा हूं Mark Zuckerberg same कपडे सारी जिंदिगी पहनता रहा है के पास time नहीं है बिल्कुल भी Warren Buffet के पास वही suit वही designer वही design Warren Buffet के ना basically MCD principle है कौनसा principle MCD है दिल्ली का MCD नहीं बता रहा है तुम को और विन केजरी वाल वाला MCD principle क्या होता है वो कहता है तीन चीले बाट लो MCD must do, can do, don't do यानि कि जिते भी काम आएंगे रोच के must do, वो आज करूँगा ही करूँगा can do, time बचेगा तो कर लूँगा don't do, यह फाल तुकाम है किसी और को दे दूँगा मैं तो नहीं करूँगा Elon Musk ने scheduling करनी शुरू कर दी time blocking करता है पांच मिनट का rule है एक मीटिंग पांच मिनट से जादा नहीं करूँगा और मुझको पांच मिनट से जादा लग रहा तो मेरे जूनियर गदा है क्या मेना time किसे ले रहा है पांच मिनट लगाँगा Elon Musk, बिल्कुल फोकस डादमी उसका time waste करोगा उसी में गुसा आता है किसी बात में गुसा नहीं आता पांच मिनट दूँगा हर मीटिंग को पांच-पांच मिनट के ब्लॉक मना रहा है क्ये उसने तू-डू लिस नहीं है time blocking है ये ब्लॉक कर दिया time time blocking के बाद फिर एकदम hard हो जाता बड़ी गहरी लाइन थी कि जब पानी पीता हूँ तो मैं पानी ही पीता हूँ इसको बोलते है फोकस अभी पानी पीरे तो और कुछ नहीं कर रहे है समय अधिक नहीं चाहिए उसी समय में अधिक चाहिए जैस बजास केते हैं आपने टाइम को बॉलग करने के बहुत तरीक है पहले तो समझो कि किया आप दो तीन प्राजेट्ट, दो तीन दिपार्ट्मन, दो तीन कमपणी चला रहे हो क्या आप हर समय WhatsApp ही देखते रहते हो क्या आप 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 स्ट्रगल कर रहे हो बिग पिच्चर थिंकिंग के लिए तो अपने टाइम को ब्लॉक करना शुरू करो वरना अब उसको व्यू लूज इट फॉरेवर हाँ इलॉन मस्क को डर लगता है मेरा टाइम ना निकल जाए फोकस अन ग्रोथ औरियंटेट टाइम ब्लॉकिंग के बहुत तरीकिया होते हैं कभी इससे वीडियो बनाऊँगा टास्क बैचिंग होता है टास्क बैचिंग मतलब एक जैसे सिमिलर काम होते हैं उनको बैच कर दो एक अब मतलब काम बोकस काम बनी इसको बोलते हैं विख से पहले युथ यह अरब पती तो कुछ वी कर देंगे er COLion मूरती सुधा मूरती नका बेटा उप बड़ को कि आप भाईरा लोंु लोग थे तो बेटा बोला मा मेरे को अपने दोस्तों को birthday party देना मैं five star में होके आया किसी की birthday party अरे बड़ा मज़ाया मा मेरे को भी party देने का ऐसा सुधा मूर्ती ने बोला बेटा कितना पैसा लगेगा उसने बोला मा पचास हजार रुपया लग जाएगा कम से कम मा बोली बेटा प्रूटी के साथ गुलाब जामून भी दे दूँगा लेकिन आज वही नराएन मूर्ती का बेटा कहता है मा सबसे बड़ा पार्था आपने सिखाया उसने अपने ड्राइवर को भी बीसे लार पिदिल्स का बेटा पढ़ सका मुकेश अमबानी के पास तीन प्राइवेट जेट अगली कहानी ध्यान से सुनना ईशा अमबानी लंडन में पढ़ रही थी वहाँ दोस्तों पे बिलकुल ऐसा बोल पड़ी वहाँ पे थोड़ा किसी ने उसको छेड़ा तंक किया बोला प्राइवेट जेट आएगा मेरा छुटियों मेरे को लेने के लिए समझ गया अमबानी की लड़की हूँ यह बात मुकेश अमबानी तक पहुंच गई मुकेश को लगा यार बेटी में थोड़ा अंकार आ रहा है उसने जेट नहीं भेजा उसने बोला कि जो तुमको पैसे दिया ना वहाँ खर्जेब खर्ची के उसी पैसे से पैसा बचा के अपने टिकेट लेके खुद आऊगी और उस पैसा बचाई जब तो उसके बाद बिजनस क्लास के टिकेट नहीं थी एकॉनमी का पैसा बड़ी मुश्किल से बचा खुद लोट की आई एक साल तक पिता ने जेट में नहीं बैठने दिया बोला वैल्यू सिखाएंगे तुमारे को उनका बेटा था वो भी एक दिन चौकीदार को कुछ गाली दिया बोला अंबानी का बेटा हूँ जब मुकेश हमानी को बापरा चली उस ने चौकीदार को ढूंडा पता लगाया उसके बारे में सारे परिवार को एक ठाक करके चौकीदार को बलवाया वहीं माफी मंगवाई उससे बोला कि हमारे को वैल्यू सिखानी है ये और क्या पैसे की भी वैल्यू और वैल्यूस की भी वैल्यू बिल गेट्स अगर आप कहीं सर्वे कर लो ना अपने आसपास के आफिस में तो मोस्ट इंफ्लूइंशल लोगों में अगर आप पूछो तीन सबसे इंफ्लूइंशल लोग को ने हर आदमी बिल गेट्स का नाम तीन में से गिरू ले लेगा इतना विल दियस्ट आदमी फोब लिस्ट ने फोब लिस्ट निकाली 23 में से 18 बार वो रिचेस्ट मैं बनाता वर्ल्ड का ठीक अफकोर्स आजकल नहीं है आजकल जेफ भी आगया आगया इलॉन भी आगया आगया तो एक बा वर्त उसकी पॉर्सनल आसेट लो कैलकुलेट किया हिसाब किताब लगा के समझे कि अगर पचास हजार डॉलर अगर गिर जाए हैं यानि कि लगबग 36 लागर पे गिरा हुआ तब बिल गेट्स के लिए जुकना किसी मतलब कोई वैल्यूबल होगा बाई मैं जुकूं जुक करके पैसा उठाओं जुकि यार मैं जुकने में इतना टाइम लग जाएगा इसने जाला पैसा में बेना जुके कमाल हुआ गिरने दे पैसा जाने दे पैसा अब तो यह बोले कि पचास हजार डॉलर अगर एक साथ हो तो उठाएगा थोड़ा फैला हुआ हो तो फिर उसको पैसे पैसे बार पती के बेटा हुआ है और मैं एक सधारन स्कूल के मास्टर का बेटा हूँ विल गेश का कहना है कि बहुत जादा पैसे दोदर कभी भी खर्च नहीं करता काफी जमें तक जिन्दगी बार एकॉनमी फ्लाइट में ट्रावल किया यह पैसे की कीमत को समझते यह नहीं कि अरब पती तो उड़ा देंगे ऐसा इस सारे किस सारे किंग फिशर एर लाइन वाले नहीं होते हैं मालिया मालिया वारन बफे दुनिया के सबसे अमीर आदियों में लेकिन आज तक 1956 के 31,000 डॉलर के पुराने मकान में रहता खुदी गाड़ी चलाता है अगर आ कम पैसा खर्च करने का मतलब यह नहीं कि बिखारी बन जाओ गरीब बन जाओ मतलब यह जहां वैल्यू फॉर मनी हो वहीं पैसा खर्च करें इनकी पांचवी आदत है रिस्क टेकिंग अबिलिटी हां करेज करेज रिस्क यह रिस्क लेता है हर बिलिएर ने जिंदगी में बहुत रिस्क लियें करेज होताँ इंके अंदर पर ध्यान देना करेज़ बोल यह नहीं बोल रहा हूं कर्ज क्या होता है लोन रिस्क का मतलब यहां न कि लोन लिया ज़ा हो फार सैटेड होते विजॉलाइज करपाते है वाल डिस्नी ने उसका मिक्की माॉल्ड डॉनलड बढ़िया चल रहा था बॉल डिजनी का नाम सुना है अच्छा चल रहा था बैया लेकिन उसने क्या सोचा कि मैं एक नया करता हूँ यह स्नो वाइड एंड सेवन डवार्फ ऐसा करके उसने सोचा कि मैं एक नया काटून बनाता हूँ ऐसा टेकनी कलर फुली अनिमेटेड सिच्वेशन खराब और जो है डिजनी लेकिन लगा रहा वाल डिजनी लगा रहा बना दूगा बना दूगा बना दूगा बना दूगा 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 दुनिया भर में ट्रावल करके आया पैसे मांगे लोगों से को इसको पैसा भी नहीं दे रहा हालत भी खराब हो गई इसकी बीवी ने उसके भाई ने मना किया रहा बस कर बैठ जहतरे मिक्की माउस तुटी चल रहा है बैड renderam से वो मेना नहीं बहुत मेनत किया जब पैसा कहीं नहीं मिला तो मकान उसने अपना गिर्वी रखा तब जाकर के पैसा लेके आया और उसको इत्ती बड़ी सफलता मिली कि उसने 1.5 मिलियन डॉलर लगाया और 8 मिलियन डॉलर का उसको रिटर्न मिला बहुत भेंकर रेवेन्यू मिला पैसा बहुत लगा लेकिन रेवेन्यू मिला री रिलीस करते रहे मुवी इतनी पॉपलर होती चली गई मुवी धीरू भाई अंबानी जो कि जब बंबाई पहुंचे थे ना तो अपने पडोसी मास्टर जी को बोला कि चिट्थी लिख के दे तुम्हारा बेटा चॉल में रहता है जोपड़ी के अंदर मुंबाई की मेरे को भी उस चॉल के अंदर उसको बोलो चिट्थी लिख के दे दो कि मुझे रहने के जगे दे दे उस चॉल के अंदर जाकर के अपने पडोसी मास्टर के बेटे के घर के अंदर जाकर के रहते थे धीरू भाई अम्बानी निने जब टेक्स्टाइल की मिल चालू करनी थी ना उनोंने तो लोगों ने बोला कि भाई आप बिसनसमेंट बन रहे थे वो, बन चुके थे, लोगों ने बोला सेकिंड हैंड ले ले, पुरानी ले ले उसको ठीक कर लिया, ना, बोले करूंगा तो चांद पे जिसकी बात हमें शकी जाती है नील आमस्ट्रोंग आज तक इसका मजा कुड़ाता रहा आज तक इसकी निंदा करी उसने ये बेकार है नहीं कर पाएगा नहीं कर पाएगा क्यों कि वो कहता था कि कमर्शल स्पेस फ्लाइट जो डिवेलप कर रहा है वो हमेशा उसक कि वो किवल 40 मिलिएं डालर बचे थे और दो सबसे जड़ा difficult प्राजेκ्ट थें एक था स्पेस एक्स एक था टेस्ला दोनों बहुत रिस्की थे और किवल 40 मिलिएं डालर बचे थे अब इनके बास बिर यक में चल सम्पिल डालूंगा दूसरी कमपनी मर जाएगी बरबाद है courage है करज नहीं है इसको समदना ध्यान से चटी इनकी आदद यह discipline रहता है इनका health और fitness के यह कहते है कि physical or mental fitness ऐसी होनी चाहिए energy होनी चाहिए है आप मेरे में भी देखते ना भेंकर energy के साथ काम करता हूँ जीवन भर fitness ना एक रिष्टे की तरह है उस रिष्टे के साथ cheating करोगे ना तो रिष्टा लंबा कभी चलेगा नहीं जेफ बैजॉस रोज एक घंटा workout करते हैं अपने ट्रेनर के साथ ट्रेवल करता कहीं जाता है अपना साथ में nutritionist और ट्रेवल अपना ट्रेनर साथ लेके चलता है फिजिकल फिटनेस के लिए जो इसको exercise कराता है यह कहता है कि जतनी भी हाई IQ मीटिंग है उस सुबह सुबह कर लो सुबह सुबह जल्दी उटके कर लो सुबह 10 बेसे एक बज़े के बीश में सारी हाई IQ मीटिंग कर लो शाम को दिमाग धीरे काम करता है आठ गंटे की स्लीप रोज लेता है इसका मानना कि भी आठ गंटे की स्लीप लोग तब बड़िया डिसेजन ले पाओ कर प्रड़क्टिव माइंस्ट रहेगा सारे बिलेदर मैंने देखा कि साथ से आठ गंटा सारे सोते है चाहे कितना ही मेनत करता हो साथ से आठ गंटा सोना जरूरी है और हिल्थ पे काम की इलॉन मस्ट भी साथ गंटा सोते हैं बहुत मेनत करते हैं लेकिन अलाम के बिना उटते हैं साथ गंटे के अंदर उटते हैं एकसरसाइस करते हैं रोज आडिया आडियो वीडियो जिससे तो आपने आपको ट्रेंड कर सके। प्रेट के लिए क्या करते हैं उस हेल्दी ड्रिंक्स पीते रहें पुरा दिन कभी अलग स्मूदी हैं बेरीज की स्मूदी है देख आपके उपर है क्या चुनते हैं अनुशासन का कश्ट क्योंकि डिसिप्लिन में कश्ट है या पश्तावे की पीडा बाद ने पश्ता ओगे बाइया ओपरा वन्फरी भी रोज पांच मील सुबरे वाक गेरू करती है रिचर्ड ब्रांसन पांच बज़े उड़ते हैं सुमिंग करते हैं और अब उनका बिचर्ड ब्रांसन की एकादत है भी वो ना बहुत हेल्थ को लेके अवेर हैं सारे वेलनेस और सूपर फूड और लर्निंग करना एक आम के पेड़ के बोने जैसा है आम के पेड़ को जब बोग न गुठली डालोगे तो शुरू में कुछ नहीं निकलता है रिजल्ट नहीं आता है लेकिन जब आएगा तो जिन्दगी भर मीटा फल मिलता रहता है आप एक एक्स्ट्रॉर्णरी जीवन ज खराब हो जाएगी मशीन हो पड़ी रहे खराब हो जाएगी घड़ी हो खराब हो जाएगी ऐसी आपका शरीर है और आपका दिमाग है अगर ऐसे ही रहेगा तो खराब हो जागा खतम हो जागा वारन बफे इसके जीते जाकते उधरन है वारन बफे करते है धार लगाओ धा गंटा रोज पढ़ते हैं या पात सो पेज कम से कम पढ़ते हैं इलान मस्क 15 गंटे बच्पन में पढ़ा करते थे रोज इन्वेश्टमेंट इन नॉलिज पेज डबेस्ट इंटरस्ट बिल गेट्स पचास किताब एक साले पढ़ते हैं जुकरबर्क एक किताब हर हफ़ते है स्टीव जौज भी एक किताब हर महीने पढ़ते हैं मात्मा गांधी 11,000 किताब उन्दों जिन्दीगी ब Organization अब्राहेम लिंक्टन भी हर महीने किताब पढ़ते थे बराक उबामा का पक्का था कि एक किताब हर महीने कमप्लीट करनी करनी शमाच आता हूं हर हफ़ते किताब करते थे जैक मा एक किताब रोज पढ़ने की कोशिश करते थे और मेरा क्या है कम से कम एक घंटा मिनिमम मैं भी रोज पढ़ता हूँ पहले मैं दो घंटा पढ़ता था लेकिन आज मैं एक घंटा पढ़ता हूँ और एक घंटा अपने अरब पत्यों के वीडियो देख लेता हूँ दो घंटा हो गया लर्निंग मेरा सारे अरब पत्यों के साफ पाउरफुल वीडियो बनाएं न को मैं उनसे भी सीखता हूँ वो कैसे सिखाता है वो कैसे करता है एक बड़ी ची बाप बोली कि टेलिविजन से मुझे अच्छी अपने साथ वालों की प्रॉग्रिस को डिसिजिन मेकर जबरदस्त होते हैं और फीड़ाइक लेने में बहुत तेज हैं हमेशा फीड़ाइक लेकर कि इसपर पर काम करते हैं एन इन बी सुना है न आपने मेरा बॉमन औरानी के साथ वीडियो एन भी नेक्स न्यू बैटर न पहा जाता है अगर कोई आदमी रोज एक परसंट बेटर हो जाए तो एक साल के अंदर वो अड़तिस सो परसंट बेटर हो जाता है पूरी तरहें ट्रांसफॉर्म्ड अपस्किल्ड और रिविल्यूशनरी क्योंकि आपकी जो हैबिट्स है ना वो आपको कंपाउंड रिजल् कंपाउंड होई तो भी कंपाउंड रिजल्चंट तेकोंड इप्रोमज्र है जांथ है के नीचे जाने का बर्बाद की बताब रहुंड ने का चीज के साथ क्या बनादे इसको रगड़ देंगे इतना ट्रेनिंग देते हैं आई बीसी लगबक, फ्री का मॉडल है क्यों कि आपको आइबिसी बनने का पैसा सारा वापिस मिल जाता है और आपको सालों साल की रगड़ देने वाली ट्रेनिंग, लर्निंग इक्वेश्ट इ इसको ट्रेंगा को बिजनस करना है तो तेरे को हम लोग बिजनस आर्मी के अंदर डालग कर जढद के इतना ट्रेन कर देंगे आप ले सकता तरह भापैसे नहीं है तो हम तो जो लोन देंगे इंट्रस्ट्री लोन देंगे तरह सपनों को पूरा करने में तरह साथ खड़े हैं तरह को डिजिटल दुकान, मार्केटिंग को लाटरल, फ्रीकी लीड्स, तरह को शुरुआत करने के लिए तरह पेमेंट पोर्टल बात समझो, your net worth is measure of your financial habit, कितना पैसा कमा है तरी financial habit पे, your weight is the measure of your eating habit, your clutter जो तरी गंदगी है, is the measure of your cleaning habit, your knowledge is the measure of your learning habit, जान वो शक्ति-शाली हत्यार है, जिससे आप पुरी दुनिया बनल सकते हो, और देखो मेरी बात समझो not all readers are leaders, but all leaders are surely readers सीख हमारे साथा करके, board line नमबर पे फोन कर, तेरे को रगड़ देंगे इतना training देंगे, अगर तू IBC बन गया तो, इस नमबर पे फोन करके पता लगा भई, रगड़ने का कौन सा नया स्कीम चालू कर दिया इस वीडियो को शेर करो, वो सारी नहीं बढ़ा होगे, इतना प्रयाज फ्री में content देता हूँ comment box में आ रहा हूँ आप से मिलने के लिए हमारे साथ जुड़ रहने के लिए हर बार वापिसा के वीडियो को देखने के लिए वर्ड का नमबर वन उंट्रपॉनियोरियल यूट्यूब चैनल बनाने के लिए पढ़े हो किस चक्कर में, विनमरता से कोई नहीं है टक्कर में आप सब का प्रेम पूरो, बहुत बहुत धन्यवाद